बरेली थाना बित्री चैनपुर छेतर में दो दिनों से लापता व्यक्ति की नहर किनारे सडी गली लाश मिलने से इलाके में संसनी फैल गई पुलिस चहां पोस्ट माटम के बाद मौत के कारण सपस्ट होने की बात कह रहे हैं तो वहीं परिवार वालों का आरोप है किसी ने उनकी हत्या की बरेली के बित्री चैनपुर धाना छेतर के नर्यावल के रहने वाले 45 वर्षी श्यामवीर शर्मा पुत्र रामचंडर 9 सितंबर की सुबहा घर से निकले थी पर उसके बाद उनका कुछ पता नहीं लगा धरवालों ने काफी तलाश करने की कोशिश की पर जब वहन नहीं मिले तब थाने में 9 सितंबर को श्यामवीर की गुमशुदगी दर्ज कराई गई जिसके बाद बित्री चनपुर थाने की पुलिस भी श्यामवीर शर्मा को तलाश कर रही थी कितविर अविवार को नर्यावल में ही नहर किनारी खेत में श्यामवीर की सड़ी हुई लाश मिली 45 वर्षे श्यामवीर के सड़ी हुई लाश मिलने से उनके परिवार में कोहराम मच गया मृतक के बेटे का आरोप है उसके पिता श्यामवीर की किसी ने हत्या की है लाश की शिनाक्त मिटाने के लिए उनके चहरे पर कोई कैमिकल या तेजाब डाला है चहरा खराब हो चुका है शरीर पर जगह जगह चाले पड़े हुए थे अब पोस्ट मार्टम रिपोर्ट के बाद ही पता चल सकेगा मौत का कारण मेरा नम सुदाम सुसरमा है और लमदम ग्यार तारीक को लमदम एक वज़े के करीब मिले थे नहर किनारी जो आलविश्टोर के सामने रोड गया है पतातपुल को नहर किनारी नीचे पड़ू ही मिले थे और इनकी वह लास का मिली हुँँए लास नहर के नीचे को मिली थी और इनकी मुझे यह लग रहा कि इनका मटर किया गया है और इनका चेहा बिलकुल नश्कर दिया है कोई केमिकल डाल के और इनका गला गोटा गया है और इनके हांतों पर फल के पगए रहा है मुझे मटर लग रहा है एक किरसी करते थे थी फ्लाल अभी तो कुछ नहीं नर्यावल के रहने हो लिए थाना बीतरी चैनपूर में आज मॉर्णिंग तकरिबंदस पजे सूचना प्राप्त हुई कि नहर के किनारे एक खेत की मेड़ पर एक बॉड़ी पड़ी है तो सूचना मिलने पर संग्यान लेत यह प्रतम द्रश्टिया इसमें कुछ कह पाना मुश्किल है क्योंकि बॉड़ी डीकंपोजड अवस्ता में है पोस्मार्टन के बाद ही कुछ क्लियर हो पाएगा कि क्या इंगल निकल के इसमें है उम्रुन की पच्पन वर्ष के दक्रीमत है देखती रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर